Class 10th में तो आ गए, लेकिन अब तैयारी कैसे करें, इसका सिलेवस क्या है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या हम भी अच्छे अंक ला सकते हैं या नहीं, आज हम इनी सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं दोस्तो किसी भी एक्जाम को देने से पहले, उसका सिलेवस जानना बहुत जरूरी है, अगर हम सिलेवस को नहीं जानेंगे, तो हमें पता नहीं चलेगा, हमें क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो दोस्तो हम पहले Class 10th की सिलेवस को जाल लेते हैं, दोस्तो इसमें खुल 6 दो और वर्निका भाग दो की इन किताबों को खरीदना है इंगलिस में आपको पनोर्मा किताब खरीदना है मैथ में आप NCRT ले सकते हैं ये वाली किताब संस्कृत में आपको तीन किताबे खरीदनी है पहली बुक खरीदनी है आपको पियूसम दूइतियो भाग, दूसरी किताब खरीदनी है, पियूसम भाग दो दुरुत पाठाई, और दोस्तों आपको एक संस्कृत सहचर खरीद लेना है सोशल साइंस में आपको पांच किताबे खरीदनी है, पहला है हिस्टरी, जिसे हिंदी में इतिहास कहते हैं, इसमें आपको खरीदना है इतिहास की दुनिया दूसरी किताब खरिदनी है, Political Science, इसे हम लोग सेविक्स भी कहते हैं, हिंदी में इसे लोकतांत्रिक या राजनेतिक सास्त्र कहते हैं, तो इसमें आपको ये वाली किताब खरिदनी है, तीसरी किताब आप Economics खरिदनी है, जिसे हिंदी में अर्थ विवास्ता कहते हैं, और चौ जिसे हिंदी में आपदा परवंधन कहते हैं, दोस्तों ये किताब आपकी जियोग्राफी वाली किताब से मैच करती है, यानि भारस, संसाधन एवा उपियोग, ये दोनों एकी किताब में मिल जाते हैं आपको, अगर आप लोग दूसरे प्रकासन की किताब खरिदेंगे, तो आपको पांच किताबे खरिदनी पड़ेंगी, और अगर आप लोग ये वाली किताबे खरिदेंगे, तो स्रिफ आपको चार किताबों में सब मिल जाएगा, साइन्स में तीन भाग होते हैं, बाइलोजी यानि जीव विज्ञान, त्यमेस्टरी यानि रसाइन विज्ञ फीजिक्स यानि भोतिक भी ज्ञान, दोस्तो ये इसके लिए आप लोग NCRT की ये वाली किताब ले सकते हैं, या फिर साइन्स की किताब आप लोग अपने कोचिंग या फिर स्कूल से पूछ के वहाँ जो पढ़ाया जाता है उसके हिसाप से खरी दिएगा, दोस्तो इस च स्क्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे